आज हम बनाने जा रहे हैं उरद दाल के पकोड़े। अंदर से नरम और बाहर से क्रिस्प बहुत ही टेस्टी पकोड़े बनके तैयार होंगे। सबसे पहले उरद दाल को अच्छी तरह से धो के इसे कम से कम तीन से चार घंटे के लिए भिगो दें। फिर सारा पानी इसका छान लें और थोड़े से पानी के साथ इसे अच्छी तरह से पीस लें। पीसने के बाद इसे एक बर्तन में निकालें। इसे अच्छी तरह से फेंटें ताकि ये थोड़े से फ्लफ़ी हो जाए। इसके साथ ही इसमें हम मिला देंगे रवा या सूजी। फिर इसमें मिला दें स्वाद के अनुसार नमक, साबुत जीरा, बारीक कटा हुआ अदरक, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ प्याज, करी पत्ता, हरा धनिया। अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। हमारा बैटर अभी फ्राई होने के लिए तैयार है। गरम तेल में इसे अच्छी तरह से फ्राई करें। हमारा गर्मा गर्म उरद दाल के पकोड़े बनके तैयार है।